गाईस हम लोग अगर नेट सर्फिंग देखे तो हम लोग को डाउनलोड स्पीड ज्यादा मिलता है और अपलोड स्पीड कम मिलता है कभी आप सोचे है क्यों ऐसा होता है जरूर सोचे होंगे इसलिए तो मेरा चनल में आये है मैं हूँ तनमाए और आप लोगों को स्वागत है मेरा चनल टेक्टू टूर में अगर आप मेरे चनल को सब्सक्राइब ने किये है तो इस लाल बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब बटन में क्लिक कर दीजे और इस घंटे को प्रेस करके आउन कर दीजे ताके हम लोग का सब वीडियो आप तक सबसे जल्दी और सबसे पहले पहुँच जाए दोस्तो अपलोट speed कम होता है क्योंकि हर एक service provider हम लोग को अपलोट speed ही देते कम है इसका एक बहुत सारा valid reason भी है अगर हम लोग دेखे तो generally हम लोग सब डाउनलोडी करते हैं डाउनलोड मतलब बस video download, film download और song download नहीं होता download मतलब हम लोग जो net surfing करते हैं ओ भी download के अंदर आता है हम लोग जब किसी youtube में video देखते हैं ओ भी download के अंदर ही गिरते हैं तो generally 90% people लोग क्या करते हैं बस watching करते हैं, surfing करते हैं और download ही करते हैं uploading बहुत कम ही people करते हैं इसलिए हर एक service provider अपने customer लोग को रखने के लिए download speed में ज्यादा facility देते हैं क्योंकि उन लोग को पता है कि 90% customer अगर download speed उन लोग को provide नहीं किये तो लोग हो सकता है कि उनका service provide छोड़ दे इसलिए वो लोग क्या करता है download speed में ध्यान ज्यादा देता है upload speed में ध्यान कम दे देता है और भी कुछ valid reason है दोस्तों second one हम लोग का जो technology है net technology वो पक्रिये गरस्ता है और उस दस्ते पे data जाता है और आता है service provider लोग क्या करते है अगर इतना चौड़ा एक रस्ता हुआ तो उसका इतना portion और इतना पार्ट दे देता है download में और इतना सा पार्ट देता है upload speed में तो इससे क्या होता है download speed में जो data आता है वो बहुत सरा space मिलता है उसको इसलिए बहुत जल्दी आ सकता है बट upload speed में जो data जा रहा है उसको space कम मिलता है इसलिए बहुत slow हो जाता है इसलिए download and upload में इतना difference भी आ जाता है और एक कारण है दोस्तों पक्रिये download और upload अगर हम लो हम लोग जो बोल रहे हैं वो बोलना और सुनना अगर एक साथ करने जाए तो कुछ फायदा नहीं होगा उल्टा सब कुछ बिगर जाएगा ऐसे जो सर्विस पोवाइडर है उन लोग को अगर डाउनलोड अपलोड स्पीट एक साथ सेम वय में दे दिये तो क्या होगा अपलोड भी ले लेते है यानि देना लेना एक साथ करे तो उन लोग का सर्विस बंद हो सकता है, खडब हो जाए सकता है लाइक जैम लग जाए सकता है हम लोग का ऐसे जैम लग जाएगा उनलोग का नेट पे इसलिए दोस्तों हर एक service provider download speed में ज़्यादा ध्यान दे रहा है, upload speed में कम ध्यान दे रहा है, यही main कारण है कि upload speed इतना कम और इतना slow होता है, otherwise कुछ भी valid कारण नहीं है, तो दोस्तों सुक्रिया मेरा इस वीडियो को पूरा देखने के लिए, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो एक like कर दीजे, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share भी कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, तो subscribe जरूर करिएगा, क्योंकि अगर आप लोग मेरे चैनल को subscribe करते हैं, तो मुझे motivation मिलता है इस तरह का वीडियो और और बनाना, thank you, bye bye, have a nice day.